हालो गाइज I am back with another gameplay video और आज हम फिर से खेलने वाले हैं hero truck simulator 2 और भाई आज हम करने वाले हैं कुल धमार चलो बिना किसी टाइम विश्क के चलते हैं gameplay के अंदर तो ओके काईज अभी हम आ चुके हैं गेम प्ले के अंदर और आप हमारा ट्रक देख सकते हो भाई और आज हम क्या ट्रांसपोर्ट करने वाले यह भी देख सकते हो भाई यह एक बोट है वह भी खतरनाक वाली बोट है मैं आपको दिखाऊँ अच्छी तरीके से और आप ट्र अब हम दिमाग खराब होता है तो अभी हम दूसरे का ट्रक की चलाने वाले बस इस ट्रक का कलर अच्छा नहीं है बागी सब कुछ मसते हैं और आप हमारा लोट देख सकते हो ठीक है तो अभी चलो स्टार्ट करते हैं पहल तो हम इंजन के अंदर जाते हैं ठीक है आप दिखाता हूं कि भाईया इसको देखने में मजा यह आने वाला है करे देखना ना मसल अगहिए भाईया कोई लक्जरी बॉट है तो हम इंडीके influencers दिखा देते यहां से और यहां से गाड़ी मोडते है कोई आ इसी जारा हूं पहỗi कोई नहीं आरा से चले हैं और यह टक्राना जाए अपना बूट बहूत कीमत है अगर गल्ती से इसको कि और सामने कहा रहा रुब रुप जाओ भाई गजब लग रहा बोले तो कि और बाई देखो रेलेट जम कर दिया मैंने नुक्सान हो गया अपना मगर आप देख सकते हो कि वीक खतरनाक लग रहा है और एकबर एक बर हम देख लिते कन्क्रल हमें अभिया इदर जाना है इदर मोडना है चलो फ्राण से इंडिकेटर दिखादिया में इनगेटर दिखादिते थे भाई बहुत बड़ा समान है उपर रेड लाइट से टक्राना जाए समान अतना अतना लोड बिल्कुल देख दाख के हमें इसे वो करना है तो चरह आगे बढ़ते हैं भी गाड़ी को सीधा करते हैं और चलते हैं अपने मंदिल की और मैं आपको अज अलग-अलग अंगल से भी दिखाने वाला हूँ पिष्ले वाले में हमने आइंगल ज्यादा अछे नहीं रखे थे तो मैं अच्छे अच्छे अइंगल से दिखाने वाला हूँ आपको यहां पर एक और राइल लाइट आ चुग है और अधिक क्या है और मैंने कहा चड़ा दिया मैंने फुट पाप टेर गाड़ी चड़ा दिया अब आगे बढ़ जा कि न्यूट्रल होगी भाई अब कितना एक खता लग लग रहा है यह फिसल फिसल ना जाए फिसल यह गिर ना जाए अब नेविकिशन देखते हैं शीय चलना है बोल चकर से हमें मुड़ना है यह बाई यह रैंड लैट से ना टकरा जाए इतना हूंच आई है चलो तो आगे बढ़ते हैं देरे देर आगे बढ़ते रहते हैं और फिल लेते हैं वाई कि क्या खतरना चीज हम ट्रांस्पोर्ट कर रहे हैं आज के दिन में और गाई अगर आप यहां तक देख चुके तो प्लीज एक लाइक कर दिजेगा चनल को अभी तक दो यार और अपने दोस्तों को इसाब भी शेर कर दो अगयों तो हम इंडिकेशन देख लेते हैं कहा जाना भी आमें गोल चक्कर सामें लेफ्ट लेना है ठीक है चलो अभी पहले थटवड़ा सा अंदर चला लेते हैं चलो इस बहार से मजा आएगा बहार से ऐसे कट लेने अब यहां से हमें राइट लिना है मेरे इंडिकेटर भी दिखा दिया है कि तुकना नी वाई टुकना नी तुकना नी कि आगे का देखने करना दिक्कत होता गिया कहां देखे समझ में नहीं आता और आधे चमकांडी लोग भी ना भाई कहां कहां से निकालते रहते हैं गाड़ी तो हम यहां से उपर चड़ाना मेरे खाल से एक गड़ देख लेते हैं बिल्गुल इस पर एंगल से लाते हैं और मैंने आपको ट्रक दिखाया ने उपर दिखो रेडियो सिस्टम है और ठुकना नी टुकना नी टुकना नी गई भाई कि हम अभी आ चुके हैं एक हाइवे पर और मैं आपको ट्रक भी दिखा देता हूं ट्रक कैसा अपना पर तो बाहर आप पीछे देख सकते हैं ऐसे उपर रेडियो सिस्टम में फुल रेडियो सिस्टम मर्शेडीज का ट्रक है तोड़ा सस्ता वाला मेरे खाल से पर इसमें इसलेक सोनेकी जगह दो बंद्र समस्क्राइख में डो बंदर सौनेगा होता है बिल्कुल साहे कोई बिल्क्ल चाहिए कर नहीं अब हें आप्के चलते हैं जाने का मिलब साइड मेर से कौन आ रहा है देख इस कार वाले को जोगर कैसे आएगा आगे अभी है जूलता हुआ बेव कुफ सबसे बत्तमीजी से यही चलाते है गाड़ी मेरे के लिख अब यहां से मुढ़ना है तो हम यहां से इंडिगेटर दे देते हैं अब हम इस लाइन पर जाना है और हम कैमरा एंगल भी चेंज कर लेते हैं यह थोड़ा सा मजा आए अपने वो है यहां से चलना है अब में नहीं नानिंट नीमिल्कुल में नुक्त थेज़ है तोड़ा कम कर लेते सपीड और देख लेते हैं यहां से जाना है तो अब मैं और ऐंगल दिखाता हूं आप लोगों को क्या जहर लग रहा भाई इत्ता है वी लोट बोड लेके चल रहे हैं ट्रक पर यार अलग ही है स्पीड ठोड़ी कम कर लेते हैं कोई बंदा आगे होगा रहा हम ठुक जाएंगा भी या यह एंगल देखो क्या जहर लग रहा है पीछे तो को ट्राफिक लग रहा है मैं तो धीर चला रहा हूं ट्रक स्पीड गम कर लेते हैं बाई स्पीड बहुत दाता है और हम अभी आ चुके हैं एक हाइवे पर मुझे पता था हम हाइवे पर निकलेंगे एक हाइवे क्या ही है अभी सर्विस लेन पर अभी हाइवे पहुंच जाएंगे चलो अभी हम हाइवे पर चलते हैं और हमें शीदा शीदा ही जाना होगा और भाई आजकल मेरे चलान बहुत कट रहे हैं कि कि ओवर स्पीडिंग हलकी से भी करता हो साले पूलिस वारे चलान काड़ देते हैं यह लोग रुपते होकते हैं यह बस तुमारे अकाउंट से पै तो के गाइज अभी हम हाइवे पर निकल चुके हैं आगे बढ़ते हैं और स्पीड अब तेज करनी पड़ेगी क्योंकि भाई हम हाइवे पर हैं हाइवे एक्सप्रस बेस बोलो एक तरफ से बोलते हैं मैं रिकाल से मुझे उतना आइडिया निया वैसे तो तीन हुदर का ह होगा तो साथ 6 लेन का हाइवे होगा अब अच्छा कासा है अब यह अंगल चेंज करते हैं और अंदर वाले अंगल जाड़ी चलाते हैं वाई और बगाते हैं इसको अब यहां से हमें सर्विस लेन पर जाना है तो ओके गाई तभी थोड़ी से सीठे अर्जस्ट कर दिया है और यहां से हमें कहां जाना भाई सीधा जाना है मुड़ना नहीं है टिक है और मैं आपको दूसरे एंगल से दिखाता हूँ क्योंकि चड़क बहुत पतली है और यहां पर आगे आने का कुछ का खत्रा नहीं होगा तो हम आगे से दिखाते हैं इसको आपको क्या यह गजब लग रहा है वाई चड़क पर लोग देखकर के बोल रहे हैं यह क्या ही ले करें ठुकने का नहीं और ऊपर भी नहीं ठुकना चाहिए भाई अबे हैडलेट कहां जला रहा हूँ मैं मेरी हैडलेट तो बंद है भे अबे पाकल आगमी बिना फालतु को चलान काटके चला गया हैंडलेट यहां जलानी है क्या भाई मुझे उसे नहीं बता दी भाई यहां से देखते हैं आगे से भाई ठुक जाती अभी भाई अभी ठुक जाती बिल्कुल पीछे एक और ट्रक चल रहा है अपने बड़ी समझदारी और साफधारी से चलाना पड़ेगा और एक ट्रक भी इतना महंगा होगा रहें मर्सिबीज का ट्रक है भाई ब्रेक मार मार के चलानेगा बाई आउट अप कंड्रूल होने वाई ते ढलाने यारे ढलाने इस पर जड़ा बल्कुल समझदारी से लाना पड़ेगा चलो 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 अब यहां से एंगल चेंज करते हैं और टुकने का नी अभी थोड़ा भगाते हैं गाड़े को टुकने का नी टुकने का नी टुकने का अभी हम आज चुके हैं एक और हाईवे पे और हम इसको भगाते हैं और होरम लाग दिखाऊं क्या एक चला रहा गदे अब ठुकती ना इतना महेंगा ट्रक एक तो ट्रक कितना महेंगा होगा फिर कुछ कितना महेंगा है यह सोच सकता है ना कि अब यह कि क्या लेके जा रहा इसमें क्या ट्रक करा इसका लगे जाता हो गाँ एक बार अपनी आगे से देख लेते है क्योंकि अपनी हैर लाइड जल्ली हो चलान काटके गया हो का दे का अच्छा चर्ण करण देख लेते हैं मैं वी चाहिए पर रोग दिया है अब दोने में दो एक एक तो चले गए चलेगा वाई इसमें मेरे हाथ में नहीं है अब देख चलान फिर से काटके चला गया एक देगा अच्छा कैसे बंद करूं में कैसे बंद करते हैं है अच्छा है जलाक रखना अंधेरा होने वाला वाई इसलिए टेक है क्या हो गया चल और यह छूटा सा एक क्रूज टाइप का है वह ले तो अपने ट्राविट यार्ड जो होता है उसकी तरह की का है ठीक है नीचे देपो यहाँ पे सर्फिंग विकरा करनी के जगाए नीच अपर वहां पे खाना वाने खाने के रेस्टरंट टाप का या किचन टाप का पना रखाए उतर फिर चिलका रहने का उपर बैठने का भी सीन है जब बड़बड़ी वेगरा होता है इनकी परस्नल होता है परस्नल यह पुक कर लेते हैं होलिडेज में तो यह वह हम कहीं और आप यह वैब चल रहे हैं आपकी भाले ने चलान काट पकड़ के मारेंगे उतार रहें को ऑवर करें में अपने ट्रक देंगो इसमें और भाई स्पीड जादा में प्रडखना रही हो तो हमें अंदर चलाना पड़ेगा कितने स्पीड गर दियां ने अस्टी की लिमिट है भाई वो गदे का अच्छे दुबार देख लेगा तो यह रहा पकड़ रहा किसी को पुलीस वाले हर जगा ही ऐसे है सिनाइचर और नजारे भी देख सकते हैं नजारे भी मस्तवाई और भाई रात होने वाली है रात और यहां से हमको लेना है भाई या राइट इंडिकेटर हमने दिखा दिया जदो कोई आतुन रहा ना कोई नहीं आ रहा भाई भाई दिन दिन में पहुंच जाओ वही बैतार है क्योंकि ना रात को बड़ा दिमाग खराब होता भाई और हम सिंगल लेंगेट उस रोड पर आ चुके हैं और थोड़ा बेहाद सा आया गाउं जैसा एरिया आने वाला है जंगल ही जंगल है जहां पर अगर यहां पर रात में चलानी पड़े ने ट्रक दिमाग खराब होगा यार उस दिखेगा नहीं तो फटा फट पहुंच ले है और के तो हम आज चुके हैं यहां से हमें देखना पड़ेगा साइड पीछे पीछे सबसे पहले पीछे देखना पड़ता राम से ब्रेक मारा गाड़ी को स्लो कर लिया और यहां पर हम दिखा देते हैं कोई है तो नहीं ना कोई नहीं है मैंने इंडिकर दिखा दिया है यहां से मोड़ते हैं ट्रक को कोई नहीं है पीछे देख लो वे हैं साइड गुलर में की पीछे टकराद दिन रहातना समान सीधा निकाल लो कैस बगाड़ी को अब दूसरे एंगल से दिखाता हूं आपको यह कोई च्छोड़ा जंगल जैसा एरिया है जो थोड़ा मतलब जब मैट्रो शिटी वेगरा होती है शिटी से अलग है शिटी नहीं है मतलब यह और यह सर्जों के खेत देखो आपको सर्जों अगर मैंने गल्द बताया हो तो और अभी मैं इसको अंदर वाले व्यूश्य कर लेता हूं कि वह यह थोड़ी दिक्कत हो रही है और जल्दी से पहुंचते हैं अपने डेस्टिनेशन की और और यहां पर मुझे होरन मारनी चाहिए जहां पर भी जो रोड आते है ना क्रॉस बोल सकते हैं चोराहा जो बोलते हैं एंदी वे वैसा है वहां पर हमें हर्न बढ़ा देनी चीए और भाई क्या ड्रावना मनस्वाम लग रहा है नजारे बढ़े ड्रावने से लग रहे है रात में यहां पर एक्चर में लोग ट्रक कैसे चलाते होंगे भाई कि इतना ही खतरना कोता हुआ और अपना ट्रक भाई अच्छी खासी स्पीड पर है कि साट की लिमिट है मस्ति में चला रहा है अगर पुलिस वाला आगया ना तो पक्का सलान काट को जाएगा पर मुझे फरक नहीं पड़ता भाई बाई तुम्हारा भाई फुल हर्यारा रोड विच के तरफ चलाता है ट्रक भी अगर के सामें मुड़ना है मेरी खल से तो हम यहां से लेप्ट का इंडिगेटर दे देदी क्योंकि हमें लेफ्ट मुड़ना दिख रहा है मुझे नविगीशन में और हमारी है लाइट जल रही है ना हाँ बाई जल रही है और मुझे दिख रहा है कि अपने ट्रोली में भी लाइट जल रही है इंडिड जल दिया मतलब और ब्रेक लगजा कि दूसरा कैमरा एंगल करते हैं और यहां से ट्रक को मोडते हैं करें अ कि मुझे ऐ से रूसलराव करें हूए एक ददीब करें हैं भाक चैनि युदु करें भाई ₦ա मोटे हौइब beyond ट्रक को कई वीरा consort पूरी तरीके सा रात हो चुकिए आप देख सकते हो अंदेर हो गुप तंदेर हो गया मतलब तो ओके गाईज अभी यह रात हो चुकिए रात के दो बज़रे तकरीबन और आगे पैट्रल पंपे दो सो मीडर आगे तो अभी हम काड़ी को वहां पाक करेंगे और फोर दरीके सो जाएंगे अपने ट्रक में सोना होता है बाई अच्छे अच्छे नजारों के मज़े इन रृशां अदर ओके तो अब भी हम यहां से आगे करते हैं पार्किंग की जगह का है पार्किंग यही ए MAYरी खियल से यह आप देख रहुँ है यहीं जगह आपक इसकोि मेरी ख्याल से इसको यह वाइप करते हैं इंजन बंद कर देते हैं और एंटर मार देते हैं ठेक है पांच छे साथ आट नौ गंडे की हम निन ले ली है और देखो भया पूरा दिन हो चुका है आप देख सकते हो अपने हमने ट्रक रात दरात को पाक कर दी तो यहां सो गयते हैं सोनी के जगा होती है यह पैटल पंप ह इंजन उन करते हैं यहां से इंजन चालो करदे हैं था आफ किता एठना यह चुका है यहां समझ गया या turn मस्ट मस्ट मजा रहे हैं और पीछे ठुबी नीची अपना ट्रॉक अब देख सेकेंड के अंदर भाई हर्सी यह कड़े जाते हैं ही रो बाहर नजारे देखो भाई ओ प्रिस वाले खड़े हैं अब तुम कैसे खड़े हैं मैं कैसे निकाल हूं यहां सित्में और मार्दम सार्ग इसकी गाड़ी ख़राब हो गई है बंदेगी देखो पूनट खोल के खड़ाया है हम पहाड़ दाले एरी में घूम रहे हैं तो यह ट्रक का काम भी मस्त है हार हना भूमते भी रहो यह सर्शो के खेट रहे करा देखो क्या मस्त न जा रहे हैं और अउट टूरिस्ट बस आजी कितने स्पीड में अपड़ा का चला दी मैंने ओ ठुकना निए भाई यह चला बड़ा दिफिकल्ट है आर एक सेकेन स्पीड गम करते हैं और वहीं से भी यह अपनी चमीश से चलाते हैं प्रक के अंदर से अलग फील आती है वाई देखो सन रूप देखो सन रूप भी है और कितनी बड़ी लाइट लगी हुए और अपने पीचे सोनी की जगह है उपर भी सो सकते हैं परदा अड़ा लगा लो उपर सो जाओ लिंदास लाइटे वाइटे सा रहा है सारा जुगाड बातरूम बेगरा सब कुछ सावर लेने के लिए कपड़ दोने के लिए हैं अब हम इस ट्रिप का पहला टॉल देने वाले हैं मैं आपको दिखाता हूं दूसरे अंगल से यह अपना ट्रक कहीं ठोकना जाए उपर इतना हाइट है वाई इतनी सारी चीजे है हमा अला हूँ अराम से अराम से अन्दो अन्दो ऊपर ठुक तुन दा सो भाई अब भाई फैसो करने निकल लिया पर में आपको प्लाइब प्लाइब तो अभी हम टोल पे देखर निकल चुके हैं और आगे बढ़ते और एंगल चेंज कर लेते हैं कैमरा एंगल ओके यहां से हमें लेफ्ट लेना है ठीक है बड़ी साफदानी से लेना है क्योंकि यहां समारे पास लोड बहुत है भी वाला है ओके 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 पीछी देख लेते हैं कि सब कुछ ठीक है इस वाले में बुचेड़ा है अपने आपको तुकने नीची है स्पीड थोड़े सी कम कर लेते हैं पर मुझे लगता था कि मर्सिटीज की जो ट्रक हो देगी बड़ी लग्जरी टैप की हो देगी पर इतने कोई खास नहीं है वाई नमल बेसिक साही ट्रक है और तक्रीबन 90 किलिमेटर और रहा चुका है उसके बाद हमारा डेस्टिनेशन हो जाएगा पूरा गाड़ी में जो अभी फ्यूल बचावा है तकरीबन दो सो चॉरासी किलिमेटर और चिल जाएगी मेरी खासे जहां तक अगर मैं सही देख रहा हूं तो बोलर आका कि और ये क्या एक ओड टूल आ गया कि इतने सारे 톡 रों के यहा भीowy पैसे देने प्ड़की साथ मैं वहां पैसे दिए भी थे नीदी दी पता निक जारओ ऐसendoı को अलग आगा ओआज हरां से हरां सबड़ेकाशे ऑड़ itu इंख इंद राभर अच्छा क्छी यह गार्ड टाइप लग रहा देखो बाल बाल देखो मस्त कट वा रहे हैं इस तुन दे रहे हैं यह भी कितना बड़ा ट्रक लेके जा रहा है पर यह ट्रक वड़ा सिंपल होता है इस पर देखने का दिखने का दिखने का कुछ रख नहीं है जिद्यक डबाएं चलो इससे चल के बात करते हैं आखे जाकर के साइट में जाकर के तेज भगा रहा है अंदब रेस लगाएगा जाका दान रुको हम जा रेस लगाने की कहा रहा है यह नब्बे की स्पीड लिमिट है न जुखना रिवस पुरो दिमाग खराव जागा नी जुआ है ओय है अलो इससे बात करते हैं चल के नई यार अपना वह आ गया कट नहीं इससे बात करता है पूशता का वाले का लेकि जा रहा है सवान के यहां से कोई सीड़ी है साथ इसके अंदर हमें घुसना है ओके हमें यहीं से मुड़ जाना है इंडिवीड़ों दिखा दिया मैंने दूसरे एंगल से देखते हैं बाई कता ही जहर जहर लग रहा है क्या कदरनाक लोग भी देखके कंफ्यूज जाते हैं कि दूर से के बहुत आड़ी रोट पर चल करें और बीचे भाइस केंटर नीचे बैड्रूम्स वेकरा भी होंगे मैं तो बस रूपर काई बताया हो अंदर भी कुस जुगाड होगा अंदर कि अगरे तो अब है अगरे तो आपके तो आप हमें नौट डिवेकेशन आज चुका है वह जो कर्श्टमर बोल रहा है वह यह टायम ऑन टायम ड्रक चाहिए इसको अपना मतलब का समान चाहिए तो पूरी कोईश करके कि वह यह आंटायम पहुंचाने की और मैंने बही फूली स्वीट में भगा रहा हूं ट्रक अभी यहां से हमें ओके यहां से में इंचे जाना है और फटा फट चलते हैं क्योंकि कस्टमर भी वेट कर रहा है इसके लिए लेट ना हो जाए डिलिवरी और जगह देखो भाई क्या मस जगा है यार कैसे कैसी बिल्डिंग है लुकुल चेंज हो जगा कंट्री चेंज होने के साथ ही ना महाल भी चेंज हो जाता है देखो कैसी कैसी यह साथ है आप किसका सलाम कटा भाई यह देख सकते कही जगा है और यहां तो ट्राइफिक लगावाई चलो चलो क्या हो गया और यहां से हमें लेनी है भाई बचके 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 उसाबधानी से हम इस तो बस आगे और आगे हमें यहां से बूल चकर से इसको राइड लेना है मुझे अबे तू रुकावा क्यों है वे क्या हो गया रैल लाइट है नहीं अपर हम तो निरुपते वाई बेन कुफ रुकावा देगो बस वाला पता नी क्यों रुकावा है और यहां से यहां जाना है और यह भी कोई इंडस्ट्रिल एरिया टाप का एरिया सारी फैक्ट्रियां वेगेरों दिख रहे हैं आप और हम अपने लोकीशन पर आने वाले हैं मतलब पहुंचने वाले हैं और भाई बहुत टाइम लगा दी हम दे ग्रीन लाइट निकाल देगा ख्याज़त में भाई जो सारी इस कंपनियां अलग लग कंपनिया है तो लग वग हम आ चुके हैं यहां पर एक रैड लाइट है फिर यहां से हमें लेफ्ट लेना है जर साइड पे नका लेते हैं ब्रेक अर देख सकते हम आ चुके हैं और यहां पे हम ठोड़ी दिखत हो शकती है तो इसलिए हम कि इसको मोड लेते हैं ट्रक को Roya का जाना है तो गपर केस्시 में जाना है धिक दिखाते हैं और इसको हम अंगल पर तक कर लेते हैं चलो बाई इंडिकेटर न आ अ तो पढ़ जाओगे अब यहां में कौन से वाली पारकिंग कर रही है मुझे यह वाली पारक कर रही है करन फर्म करते है अब यहां पर हमें पारक करना है इसको तो चलो मोड लेते हैं भाई पहले तो और भाई यह सही होनी ची तो दिमाग खराऊ जाएगा कि अगर एक बार में आप आगे चले गए ना तो फिर पीछे करके करना बहुत ही डिफिकल्ट है तो इसको बहुत साथाही से करने पड़ती है ओके तो हमने कर दिया है अब टी करते हैं इसको अनलोड कर रहा हुए अलग कर रहा है ट्रक्स अलग तो ओके ये टास्क भी हमारा कंप्लीट हो गया और हमें कुछ पैसे मिलें और कुछ पैसे कटे होंगे तो ओके गाईज आज के लिए इतना ही और अगर आप वीडियो यहां तक देख चुके हैं तो आपको पता होगा क्या करना है सिंपल साइक लाइक करना है और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर भाई क्या किया है प्लीज आके जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ऐसे ही इंट्रस्टिंग गेमप्लेज वीडियो को देखते रह निकले कीप वाचिंग स्लीप ले